नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हो? तो दोस्तों, मार्केट में बहुत सारी व्रेंड अभी लेवल है, जो CCTV कैमरा सेल करती है उन्हीं में से हम एक ये कैमरा लेके आगे हैं, जो की TP-Link का TAPO C500 है तो इस वीडियो में आपको हम इस कैमरे की Unboxing करके दिखाएंगे और इसमें क्या-क्या Special Features हैं, और इसकी Build Quality, और इस Box में क्या-क्या आपको मिलता है, वो सभी दिखाएंगे तो वीडियो में बने रही है तो दोस्तों ये कैमरा इस तरह की Packaging में आता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें क्या-क्या पीचर ट्रेवी लेवल हैं, वो यहाँ पे आपको सभी मिल जाएंगे तो इसे Open करके देख लेते हैं, इसमें आपको क्या-क्या मिलता है तो आप इसे जैसे ओपन करोगे तो ये इस तरह की Packaging में आता है, तो इसमें आप देखे होगे तो सबसे पहले ये है Man Camera तो ये इस तरह का आता है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है Power Supply Adapter, तो ये इस तरह का आता है और यहाँ पर हमको माउंट करने के लिए एक Assembly मिलती है, इसको इस तरह से, ये Outdoor Camera है तो इसको इस तरह से लगाता है तो ये इसको माउंट करने के लिए काम आएगा, और यहाँ पर एक मिलेगा आपको ये Screw लगाने के लिए इसको Correctly Screw लगाने के लिए ये आपको एक Yellow Sticker मिलेगा और यहाँ पर आपको कुछ चार Screw मिलेंगे और इस Box में कुछ नहीं है, इनको Side में रख लेता है तो यह है हमारा Man TP Link का Tapo C500 ये इस तरह की Looking में आता है ये Outdoor Assembly है तो इसको हम इस तरह से लगाएंगे और ये 360 Rotate कर सकता है इस तरह से, तो ये तो Origently हो गया और ये vertically इस तरह से भी कर सकते है इसको यहाँ पर आप Micro SD Card लगा सकते है और यहाँ पर ये एक Reset Button भी है तो उसे आप Pin से Reset भी कर सकते है तो ये इस तरह की Build Quality में आता है, इस तरह की Finish आती है इसकी, तो इसकी Build Quality देखोगे तो आपको बहुत बड़ी अफील होगा आप यहाँ पर देख सकते हैं, बाइट में और बलैक में आता है तो इस Camera की additional features की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यह 360 और gentle यह rotate कर सकता है, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यह 1080p में Full HD recording करता है और इसमें एक best feature दिया है, जैसे आप इसको बार्क इंस्टॉल करोगे तो यह IP 65 rating के साथ में आता है, तो जैसे थोड़ा पानी या किसी में भीग जाएगा तो प्रॉलम नहीं है, य इस camera को on करने के लिए, तो इस power supply cable को यहाँ पर दोनों को attach कर देना और इसे power plug में लगा देना, और जैसे इसे power plug में लगाओगे, तो यहाँ पर कुछ तीन light जल जाएगी, और उसके बाद में यह थोड़ा rotate उनने लग जाएगा, अभी इसे आपको online यूज करना है, तो mobile मे MRP लिखी हुई है, लेकिन आप इसे online purchase करोगे, तो यह 2500 के एंटर में मिल जाएगा, अगर आपको इसे purchase करना है, तो मैं link description में देदूँगा, तो दोस्तों यह था TP-Link का TAPO C500, अगर वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को like करके जाए, और हमें support करने के लिए TAPO को subscribe कर करें, तेंक्यू